हाय गाइस, मेरा नाम है सैफ और आप देख रहे हैं हमारे YouTube channel Tech Radius को। गाइस, आज की वीडियो में हम लोग गुड डॉग के अगले मॉड्यूल के बारे में बात करने वाले हैं जिसका नाम है Sound Assistant. अब गाइस, Sound Assistant की हेल्प से हम लोग अपने phone में कौन-कौन सी चीज़ों को customize कर सकते हैं। तो गाइस, इसके नाम से ही पता चल रहा है साउंड। तो गाइस, हम लोग अपने phone में साउंड से रिलेटेड सारी चीज़ों को customize कर सकते हैं। तो आज की video में हम लोग इसी सबको देखने वाले हैं। तो चलिए गाइस, हम लोग video को शुरू करते हैं।
तो गाइस सबसे पहले हम लोग ओपन करेंगे Sound Assistant एप्लीकेशन को। अब जैसे ही हम लोग ओपन करेंगे तो यहाँ पर आप लोगों को दिख रहा है बहुत सारा कस्टमाइजेशन करने के लिए। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं सबसे पहले में हम लोगों को दिख रहा है वॉल्यूम पैनल थीम। अब गाइस यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि मैंने अभी डिफ़ॉल्ट मोड पर सेट करके रखा है, यानी कि इसको ऑफ करके रखा है। तो अभी जो भी मैं वॉल्यूम की को प्रेस करता हूँ तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं लेफ़्ट साइड में ये जो है वॉल्यूम पैनल जो आ रहा है। लेकिन जैसे ही मैं इसको ऑन करता हूँ तो अब आप लोग देखना क्या होगा, ये जो है राइट में चला आया है और इसमें हम लोगों को यहीं से बहुत सारा कस्टमाइजेशन करने के लिए मिल रहा है। यहाँ से हम लोग अलग-अलग एप्लीकेशन के साउंड को भी कंट्रोल कर सकते हैं। तो इसको ऑन और ऑफ करने का अलग-अलग पर्पस होता है, हम लोग अपने कन्वीनियंस के लिए हम लोग इसको use करते हैं। अब गाइज नेक्स्ट है कि कंट्रोल मीडिया वॉल्यूम। अब इससे क्या होगा, जैसे ही मैंने इसको ऑफ कर दिया तो यहाँ पर लिख रहा है control the media volume instead of the ringtone when you press the volume keys. अब गाइज इससे क्या होगा कि जब मैंने इसको ऑफ कर दिया तो ये जो सिस्टम वॉल्यूम है उसको हम लोग जब भी की को प्रेस करते हैं वॉल्यूम की को, तो ये सिस्टम वॉल्यूम को कंट्रोल करने लगेगा। लेकिन जैसे ही हम इसको ऑन करते हैं तो ये जो मीडिया वॉल्यूम है उसको कंट्रोल करने लगेगा। तो इसका फीचर्स ये हो जाता है। अब गाइज नेक्स्ट चलते हैं इंडिविजुअल ऐप वॉल्यूम। अब इसमें क्या होगा, control the volume of each app. अब यहाँ से हम लोग अलग-अलग एप्लीकेशन को हम लोग अलग-अलग वॉल्यूम से कंट्रोल कर सकते हैं। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं मैंने दो एप्लीकेशन को ऐड करके रखा है, एक है सैमसंग म्यूज़िक, दूसरा है यूट्यूब। इसको हम लोग इंडिविजुअली कंट्रोल कर सकते हैं इसके वॉल्यूम को, यहाँ से आप लोग देख सकते हैं। और चाहें तो यहाँ से प्लस वाले आइकन पर क्लिक करके आप लोग अलग-अलग एप्लीकेशन को यहाँ से ऐड कर सकते हैं। एग्जाम्पल मैं आप लोगों को दिखाता हूँ। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं ये फोर्टनाइट गेम है, तो इसको मैं जब भी ऐड कर दूँगा यहाँ से तो इसके वॉल्यूम को भी हम लोग कंट्रोल कर सकते हैं। जब भी मैं फोर्टनाइट गेम को खेलता हूँ तो कौन से वॉल्यूम पे रहेगा। यहाँ से मैंने इसको सेलेक्ट किया 39% पे। अब नेक्स्ट गाइज कि मीडिया मैनर मोड। अब मीडिया मैनर मोड कहने का मतलब क्या हुआ कि इसको मैंने ऑफ कर दिया। अब यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं इसका डिस्क्रिप्शन आ चुका है, when your phone is set to vibrate और mute, media volume is also muted. यहाँ से आप लोगों को क्लियर हो गया होगा, अगर नहीं हुआ तो मैं आप लोगों को समझा देना चाहता हूँ। जब भी हम लोग अपने phone को वाइब्रेट या फिर साइलेंट मोड पे करते हैं, एग्जांपल मैं आप लोगों को दिखाता हूँ। मैंने यहाँ से इसको साइलेंट कर दिया, तो अभी मैंने इसको ऑफ़ करके रखा तो आप लोग यहाँ से देख सकते हैं ये जो मीडिया वॉल्यूम है ऑफ़ नहीं हुआ ये। ये बिक्सबी वाला इसको मैनुअली ऑन या ऑफ़ करना पड़ता है। तो इसको हम लोग अभी के लिए छोड़ देते हैं। अभी हम लोग, आप लोग देख सकते हैं यहाँ जो सिस्टम वॉल्यूम है इसको मैं अप डाउन कर रहा हूँ तो इससे जो मीडिया वॉल्यूम है उससे को, उसको कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा है। तो गाइज़ अगर जैसे ही मैं इसको ऑन करता हूँ तो गाइज़ यहाँ से आप लोग देख सकते हैं मैंने इसको अभी ऑन कर दिया है, इसको मैंने ऑन कर दिया है। अब यहाँ से आप लोग देख सकते हैं मैंने अपने फ़ोन को साइलेंट मोड पर कर दिया है। अब आप लोग देखेंगे कि इसका मीडिया वॉल्यूम है ये भी लो हो चुका है। तो इसका फीचर्स ये हो जाता है। अब नेक्स्ट हम लोग चलते हैं चेंज the step volume. अब इसमें क्या है, वन से लेकर टेन तक हम लोगों को दिया जा रहा है। अब जब भी हम लोग वॉल्यूम को अप और डाउन करते हैं, यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं ये जो कितने स्टेप्स है वॉल्यूम अप होगा वॉल्यूम डाउन होगा, तो इसको भी हम लोग यहाँ से कंट्रोल कर सकते हैं। यहाँ से मैंने इसको दस पर कर दिया है तो अब आप लोग देखना ये बहुत तेज़ी से अप और डाउन होगा, यहाँ आप लोग देख सकते हैं। अब मैंने इसको वन पर कर दिया है तो आप लोग देखना कितना स्लो ये अप और डाउन होगा। अब नेक्स्ट हम लोग चलते हैं कस्टम वाइब्रेशन। अब यहाँ से आप लोग वाइब्रेशन को customize कर सकते हैं, एडिट कर सकते हैं, क्रिएट भी कर सकते हैं। अब यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कॉल्स के लिए और नोटिफिकेशन के लिए। तो सबसे पहले हम लोग कॉल्स के लिए ट्राई करते हैं। अब यहाँ से आप लोग वाइब्रेशन को अलग-अलग क्रिएट कर सकते हैं कि कैसा मेरा जब कॉल आएगा तो कैसा वाइब्रेट करेगा। अब फिर से हम लोग बैक चलते हैं। अब यहाँ से आता है गाइस कंट्रोल ऑडियो। अब गाइस यहाँ से एक फीचर्स निकल के आता है कि मल्टी साउंड। अब मल्टी साउंड कहने का मतलब क्या हुआ, अज्यूम कर लीजिए कि आप लोग सैमसंग म्यूज़िक पर कोई गाने सुन रहे हैं। अब एट द सेम टाइम आप लोग किसी दूसरे एप्लीकेशन जैसे कि सैमसंग वीडियो प्लेयर से आप लोग, आप लोगों ने कोई सा भी वीडियो को प्ले कर दिया, तो क्या होगा गाइस कि बहुत सारे केस में क्या होता है कि सैमसंग म्यूज़िक का जो साउंड है, गाना है, वो रुक जाएगा और वीडियो प्लेयर का जो वीडियो प्लेयर से जो वीडियो आप लोगों ने प्ले किया था वो चालू हो जाएगा। लेकिन अगर आप लोग इसको ऑन करके रखते हैं तो क्या होगा कि दोनों जो है सैमसंग म्यूज़िक और वीडियो प्लेयर दोनों जो है सेम टाइम पे चलेगा। तो आप लोगों को सुनने को मिलेगा कि दोनों एक, एक टाइम पर बज रहा है। अब गाइस नेक्स्ट चलते हैं सेपरेट ऐप साउंड। अब इसमें क्या होता है, अब गाइस इस वाले ऑप्शन की हेल्प से हम लोग किसी इंडिविजुअल ऐप को सेलेक्ट कर सकते हैं कि वो हेडफोन या फिर किसी अदर ऑडियो डिवाइस पर सपोर्ट करे। एग्जाम्पल के तौर पे मैंने सैमसंग म्यूज़िक को सेट किया है। तो अब क्या होगा गाइस कि जब भी मैं ईयरफोन या फिर किसी और अदर ऑडियो डिवाइस को अपने फ़ोन से अटैच करता हूँ या फिर वायरलेसली कंट्रोल करता हूँ तो वो जो सैमसंग म्यूज़िक है सिर्फ उसमें काम करेगा। तो गाइज़ इसका फीचर्स ये हो जाता है। गाइस नेक्स्ट वाला जो ऑप्शन है साउंड क्वालिटी एंड इफेक्ट्स, इसमें क्या हम लोग कर सकते हैं, customize your sound setting and effects. इस पर हम लोग क्लिक करके जाते हैं तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं, यहाँ पर आप लोगों को इक्वलाइज़र मिल रहा है, normal, pop, class, classic, jazz, rock, custom. Custom में आप लोग जाएंगे तो कस्टम इसको कर सकते हैं। अगर उसी के नीचे आएंगे तो आप लोगों को यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शन दिख रहे हैं, जैसे कॉन्सर्ट हॉल, डॉल्बी एटमॉस। यहाँ से आप लोग इसको डॉल्बी एटमॉस को भी ऑन कर सकते हैं।
और भी बहुत सारे ऑडियो कस्टमाइजेशन मिलते हैं। मोड में जाएंगे तो आप लोगों को यहाँ पर देख सकते हैं bit up scaling, bit up scaling हो गया, bit and bandwidth up scaling. तो यहाँ से आप लोग अपने अकॉर्डिंग, अपने कन्वीनियंस के अकॉर्डिंग यहाँ से आप लोग अपने ऑडियो को और साउंड को कंट्रोल कर सकते हैं, उसको कस्टमाइज़ भी कर सकते हैं। अब फिर से हम लोग बैक चलते हैं तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं जो कि सबसे लास्ट सेटिंग है, एडवांस सेटिंग। इस पर हम लोग क्लिक करते हैं तो यहाँ से आप लोग देख सकते हैं मोनो ऑडियो। अब यहाँ से जैसे ही हम लोग इसको ऑन करेंगे तो ये मोनो ऑडियो, कहने का मतलब क्या हुआ कि switch audio from stereo to mono when listening with one ear. Assume कर लीजिए कि ईयरफोन का यूज़ कर रहे हैं, लेकिन एक कान में आप लोगों ने ईयरफोन लगाया, दूसरे कान में नहीं लगाया, तो आप लोग यहाँ से इसको कंट्रोल भी कर सकते हैं कि मोनो के लिए कि एक कान में सुनाई दे। इसी तरीके से हम लोग अगले ऑप्शन की तरफ बढ़ते हैं तो फेवरेट मीडिया ऐप। इसमें क्या होगा गाइस कि जब भी हम लोग कोई सा भी ब्लूटूथ डिवाइस को कनेक्ट करते हैं अपने फ़ोन से, या फिर हम लोग वियरेबल पहनते हैं, या फिर बहुत सारे ऐसे ब्लूटूथ डिवाइस जो कि हम लोग पहनते हैं जिसे हम लोग गाने सुनते हैं और भी बहुत सारे काम करते हैं, उसमें बटन्स होते हैं कंट्रोल करने के लिए। तो हम लोग यहाँ से सेट कर सकते हैं कि उसके बटन को हम लोग प्रेस करेंगे तो हम लोग अपने फ़ोन में जो एप्लीकेशन है उसको हम लोग कंट्रोल कर सकते हैं। जैसे कि मैंने यहाँ पर सिलेक्ट करके रखा है सैमसंग म्यूज़िक। अब गाइज नेक्स्ट फीचर्स की तरफ चलते हैं, कंट्रोल म्यूज़िक विथ वॉल्यूम की। अब इसमें क्या होगा गाइज़ कि जब भी मैं इसको ऑन कर देता हूँ और मेरा जो स्क्रीन है ऑफ होगा, तो इसके ऑफ स्क्रीन रहने पर हम लोग इसका जो वॉल्यूम अप और डाउन की है तो इससे हम लोग ट्रैक को है नेक्स्ट और बैक करने के लिए हम लोग इस यूज़ कर सकते हैं। अब नेक्स्ट वाला फीचर्स क्या है गाइज़ कि अलर्ट थ्रू हेडफोन। अब जैसे ही हम लोग ने हेडफोन लगाया तो जो अलर्ट होता है तो उसको हम लोग सेट करके रख सकते हैं कि कौन-कौन सा अलर्ट हम लोगों को मिले। तो मैंने यहाँ पर सेट करके रखा है नोटिफिकेशन। अब यहाँ से आप लोग अलार्म भी सेट कर सकते हैं, रिंगटोन भी सेट कर सकते हैं। अब फिर से हम लोग बैक चलते हैं, रिवर्स स्टीरियो। अब इसमें क्या है गाइज़ कि swap the left and right audio output on headphone. अब गाइज़ इसमें क्या होगा कि जैसे ही मैंने इसको ऑन किया तो हेडफोन में क्या होता है कि गाइज़ दो स्पीकर होते हैं, दो हेडफोन हम लोगों को भी दिए जाते हैं, एक राइट और एक लेफ़्ट। तो इसके हम लोग वॉल्यूम को कंट्रोल कर सकते हैं कि लेफ़्ट में कितना होगा और राइट में कितना होगा। तो गाइज़ ये था आज की वीडियो का सबसे लास्ट फीचर्स। उम्मीद है कि आप लोगों को वीडियो समझ में आ गया होगा। अगर वीडियो में कोई सा भी दिक्कत हो तो आप लोग मुझे कमेंट करके बताना, मैं आप लोगों के प्रॉब्लम का सॉल्यूशन ज़रूर बताऊंगा।
तो गाइस अभी हम लोगों ने देखा कि हम लोग Sound Assistant की हेल्प से हम लोग अपने phone में कौन कौन सी चीज़ों को customize कर सकते हैं। गाइस अगर video pasand aaye तो इसे like करना, share करना और साथ ही साथ अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को subscribe कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट video में, तब तक के लिए गुड बाय।